तुम लोगों को समझ नहीं आ रहा कि तुम्हें DSA कहाँ से करना है। अभी सब लोगों को देख रहे हो कि कॉन्टेस्ट दे रहे हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, बट तुम्हें पता ही नहीं चल रहा है। मेरे को तो ये नहीं पता कि जावा करनी है, सी प्लस प्लस करनी है, कौन सी लैंग्वेज से मैं स्टार्ट करूँ। मेरे को जावा आती तो है बट मेरे से क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते हैं। सो, तुम्हारे इन सब क्वेश्चंस का आज हम सॉल्यूशन लेके आए हैं। इसके साथ साथ there is a roadmap जो आप तीन महीने अगर फॉलो करते हो, तीन महीने अच्छे से क्वेश्चंस कर लेते हो, so you will be at a very good level. And इसके साथ साथ बहुत सारे free resources भी इसमें एडेड हैं जिनसे आप सीख सकते हो चीज़ें। So welcome back to the channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं DSA in three months. तीन मंथ्स में आप पूरा DSA सॉल्व कर रहे होगे, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होगे। प्री रिक्विजिट ये है कि आपको एक लैंग्वेज आनी चाहिए। अगर लैंग्वेज नहीं आती तो डोंट वरी, यहाँ पे मैंने वो वाली वीडियोस भी ऐड कर दिया जहाँ से आप बेसिक लैंग्वेज सीख सकते हो। उन दोनों प्लेलिस्ट का लिंक भी मैंने ऐड कर दिया है। That will be level zero जो आपको करना ही करना पड़ेगा, उसके बाद आप आगे जाके चीज़ें कर सकते हो। roadmap पे जंप करने से पहले दो तीन चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है पूरी प्रिपरेशन जर्नी में। अगर आप अभी बैठ रहे हो, रिसेशन चल रहा है, सो अपॉर्चुनिटीज़ मिलना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, तो आपको अपनी प्रोफाइल को बहुत अच्छा बना के रखना है। तो इस वाली वीडियो में मैंने सारी चीज़ें डिस्कस करी हुई हैं अपार्ट फ्रॉम DSA कि किन किन चीज़ों पे आपको ध्यान देना पड़ेगा to have a very good profile, चाहे वो आपका लिंक्डइन प्रोफाइल हो, चाहे वो आपके रेज्यूमे हो, चाहे आप वो आपके प्रोजेक्ट्स हो, किन किन चीज़ों का आपको ध्यान देना है वो मैं सब आपको इस वाली वीडियो में बता दूंगा। सो ध्यान से सुनना है, वीडियो स्किप मत करना। लिंक इसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो पहले जाके लिंक पे मत सोचना कि मैं खोल लेता हूँ, जल्दी देख लूँगा, भैया क्या ही बताएंगे। सुन लो एक बारी, फिर जाके देखना, अच्छे से चीज़ें समझ आएंगी। अगर नहीं देखोगे तो फिर ढंग से चीज़ें समझ नहीं आएंगी एंड फिर मिस आउट कर जाओगे। जनरली लोग यही करते हैं। हमने अभी कोर्स लॉन्च किया था AlgoPrep पे, तो हमने वहाँ पे अलग से डाला हुआ must watch before starting the course, लोग देख ही नहीं रहे हैं एंड फिर सेम चीज़ कम्युनिटी में पूछ रहे हैं। सो, बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है सबके साथ कि पहले सुनते नहीं हैं एंड बाद में वही सेम गलतियाँ रिपीट कर रहे होते हैं जिनको मना किया था, बट वो देखी नहीं तो पता कैसे चलेगा कि मना किया था, राइट। इस वाले वीडियो पे लाइक टारगेट 5000 लाइक्स का रखते हैं। बहुत सारी वीडियो से नहीं करा रहे हो, अगर अच्छे रिसोर्सेज फ्री में चाहिए और कुछ भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना, I will try to get you that. बस मेहनत करो यार, ठीक है, अपना अपने पेरेंट्स का सबका ड्रीम पूरा करो एंड या जस्ट गिव योर हंड्रेड परसेंट। अब वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। सो हाय गाइस, I'm Nishant Chahar, welcome back to the channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे इन सब चीज़ों के बारे में। सबसे पहले क्या करना है आपको, आपको अपने आप को दूसरों से कंपेयर नहीं करना है। जब आप ये जर्नी स्टार्ट कर रहे हो, नेक्स्ट सिक्स मंथ्स आपको अपने आप पे देने हैं। सो चाहे आप DSA कर रहे हो, चाहे वो डेवलपमेंट कर रहे हो, चाहे आप कुछ भी कर रहे हो, आपको दूसरों से कंपेयर नहीं करना है, आपको अपने आप से कंपेयर करना है कि दस दिन पहले मैं क्या था या मैं क्या थी, मैंने जो जो चीज़ें करी मैं क्या उससे इंप्रूव हुआ हूँ। अगर आप इंप्रूव हुए हो तो वेल एंड गुड, सही पाथ पे जा रहे हो। बट अगर आप सेम हो अभी भी उसी स्टेट में, आपने कुछ इंप्रूव नहीं किया है, then it's time to rethink कि क्या चीज़ हम बेटर कर सकते हैं। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमारे दोस्त जो होते हैं, फिर हमारे आसपास वाले होते हैं, वो चीज़ें बहुत जल्दी ग्रास्प कर लेते हैं, बहुत जल्दी कर लेते हैं, तो हम डीमोटिवेट हो जाते हैं कि यार ये तो कर लेते हैं, हमसे नहीं हो पाता, हम क्या बेवकूफ़ हैं। ऐसा नहीं होता, everyone can learn things, it's just different कि कुछ लोग कुछ चीज़ें बहुत तेज़ जल्दी सीख लेते हैं, कुछ लोगों को थोड़ा टाइम लगता है, एंड इट्स फाइन।
And coding is something जो कोई भी सीख सकता है। People at the age of sixty can do it, so you are very smart. बीस वाली एज में सब लोग बहुत ज़्यादा स्मार्ट होते हैं, ग्रास्पिंग पावर बहुत ज़्यादा होती है, बहुत आराम से कर लोगे। इट्स जस्ट कुछ चीज़ों को सीखने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। सेकंड चीज़ है कि ये नहीं बोलना है रिसेशन चल रहा है मेरी तो नौकरी लगेगी ही नहीं। सो uh, so, मेरे बहुत सारे दोस्तों ने भी रिसेंटली काफ़ी सारी कंपनीज में अप्लाई किया है, काफ़ी सारी कंपनीज क्रैक भी करी हैं। सो मैं आपको बता देता हूँ कि थिंग्स आर गेटिंग बेटर। अभी आई आई टीज़ में प्लेसमेंट स्टार्ट हुई थी तो वहाँ पे तो कंपनीज वापस आना स्टार्ट हो गई हैं। कुछ टाइम पहले किसी भी कॉलेज में कंपनीज नहीं आ रही थी, so companies have started coming again. Recession धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा कम होता जा रहा है एंड दिस वाज प्रिडिक्टेड कि एक साल तक चीज़ें ख़राब रहती हैं, एक डेढ़ साल तक, एंड उसके बाद चीज़ें इंप्रूव होने लग जाती हैं। जॉब ओपनिंग्स ओपन होनी स्टार्ट हो गई है। माइक्रोसॉफ्ट ने रिसेंटली हायर करना स्टार्ट किया है, गूगल ने हायर करना स्टार्ट किया है, अमेजॉन ने भी हायर करना स्टार्ट किया है, इसके साथ साथ सेल्सफोर्स एटलासियन हायर कर रहा है एंड बहुत सारी कंपनीज हायर कर रही हैं। सो इन सारी चीज़ों के साथ साथ I will be posting on LinkedIn कि अगर कोई भी कंपनी हायर करे किसी को पता है तो वहाँ पे जाके कमेंट कर सकता है एंड आप उस पोस्ट का लिंक भी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। So you guys can also go check it out and apply to these companies which are currently hiring. अब इतने ज़्यादा टाइम से हायरिंग पॉज थी, इसका मतलब यही है कि यार बहुत सारे लोगों ने काफ़ी ज़्यादा जगह अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया होगा, राइट। सो कॉम्पिटिशन इंक्रीज हो जाएगा। So you have to be the best version of yourself to like get that opportunity. Opportunity आएगी बट उसको ग्रास्प करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा बिकॉज बहुत सारे लोग वेट कर रहे हैं लाइन में, राइट। डेढ़ साल से अगर कंपनीज हायर नहीं कर रहे थे तो इतने सारे लोग होंगे जो पिछले साल वाले बैच वाले हैं, इस साल वाले बैच वाले हैं, बोथ मस्ट बी कंपीटिंग। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ग्रेजुएट हुए हैं, still they didn't get a job, they must be applying right now, right. So competition थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है बट आपको अपने skills पे काम करना है। अगर आप वो करोगे तो कॉम्पिटिशन की कोई दिक्कत है ही नहीं, आप वो कर ही लोगे। थर्ड चीज़ है कि पीयर ग्रुप काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अगर आपके दोस्त आपके साथ हैं, अगर आपका कोई बैचमेट है या फिर एक फ्रेंड भी है जिसके साथ आप क्वेश्चंस डिस्कस कर सकते हो, प्रॉब्लम्स डिस्कस कर सकते हो, सॉल्यूशंस डिस्कस कर सकते हो, कॉन्टेस्ट देने के बाद डिस्कस कर सकते हो, तो बहुत अच्छा रहता है। जनरली ये मिलना डिफिकल्ट होता है if you are from a tier two three tier three college. सब लोग इतने सेल्फ मोटिवेटेड नहीं होते, सब लोगों को नहीं करना होता अप्लाई, सब लोगों को नहीं पार्टिसिपेट करना होता कॉन्टेस्ट में। So if you join AlgoPrep और if you download the app AlgoPrep, तो वहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, वहाँ पे कम्युनिटी मिल जाएगी जहाँ पे आप लोगों से कनेक्ट कर सकते हो, उनके साथ व्हाट्सएप ग्रुप बना लो, उनके साथ कनेक्ट करके आप कॉन्टेस्ट वगैरह डिस्कस कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। The community is totally free, इसके लिए आपको कोई पैसे नहीं देना है, बस आपको ऐप डाउनलोड करना है और रजिस्टर करना है and you will be a part of that community. वहाँ पे जो हमारा थ्री मंथ्स वाला पूरा roadmap है, वहाँ पे हम रोज़ अपडेट्स लेते रहेंगे। जो जो लोग इसमें पार्टिसिपेट करेंगे वहाँ पे अपने अपडेट्स पोस्ट करते रहेंगे, तो वहाँ पे आप अपने नए नए लोगों के साथ फ्रेंड्स बना सकते हो बेसिकली वहाँ पे, एंड उनके साथ उनको अपना अकाउंटेबिलिटी पार्टनर बना सकते हो। सो coding करना भी आसान हो जाएगा एंड आपको कोई मिल जाएगा, यार कोई डाउट आ रहा है, कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है तो इनसे पूछ लिया, राइट। और if you join the live course cohort three point O, तो वहाँ पे आपको पूरा एक व्हाट्सएप ग्रुप कम्युनिटी भी मिल ही जाती है एंड इसके साथ डाउट सपोर्ट वगैरह मिल जाता है। वो लॉन्च वीडियो में आप देख सकते हो जो जो आपको बेनिफिट्स मिलते हैं। अगर आप लाइक कोहॉर्ट थ्री पॉइंट ओ में एनरोल करते हो तो। उसके बारे में ज़्यादा बात नहीं करेंगे। तो हम रिसोर्सेज की बात कर लेते हैं। कमिंग थ्री मंथ्स में हम कौन से कौन से रिसोर्सेज को फॉलो कर सकते हैं ताकि वी आर प्लेसमेंट रेडी, ताकि वी आर internship रेडी, अगर कोई भी कंपनी की अपॉर्चुनिटी आती है हम तो उसको मिस ना कर पाएँ। सो, जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। So as you can see मैं यहाँ पे जावा और सी प्लस प्लस के रिसोर्सेज दोनों डाल दूंगा। सी प्लस प्लस मैंने क्यूरियस चार पे पढ़ा रखा है, जावा हमने AlgoPrep वाले यूट्यूब चैनल पे पढ़ा रखा है। सो इन दोनों से आप चीज़ें सीख सकते हो। बेसिक आपको समझ आएगा कैसे आपको कोड करना है, प्रिंट क्या होता है, इफ एल्स क्या होता है, सारी चीज़ें आपको बेसिक से समझा दी जाएंगी। ये जब आप सीख लोगे उसके बाद आप अपना day one day to start कर सकते हो। अगर आपको पहले से लैंग्वेज आती है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, सीधा आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। सो, पहले आपको क्या करना है, स्टार्टिंग में आपको स्पेस एंड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में पढ़ लेना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, हर इंटरव्यू में पूछा जाता है। अगर आपने कोई भी कोड किया है, कुछ भी किया है, तो सबसे पहले आपको स्पेस एंड टाइम कॉम्प्लेक्सिटी उस कोड की पता होनी चाहिए। सो, यहाँ पे मैंने वीडियो का लिंक डाल दिया है, आप जाओगे तो यहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगी, आप इस वीडियो को जाके चेकआउट कर सकते हो। इसमें आपको पूरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी निकालना वगैरह सब सिखाया हुआ है। ये पूरी फाउंडेशन का कोर्स है, ठीक है। It's free on the AlgoPrep's YouTube channel. मैंने इसको प्लेलिस्ट में डिवाइड कर दिया है, so it's easier for you. आप आराम से टॉपिक वाइज जाके उन प्लेलिस्ट को देख सकते हो। इसमें मैंने और वीडियोस भी ऐड करे हैं और free resources भी ऐड करे हैं जो आप देख सकते हो। So it will be helpful and आपको इधर उधर पच्चीस जगह नहीं भटकना पड़ेगा, एक जगह पे आपको स्ट्रक्चर सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो यहाँ से आप अपना टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी सीख सकते हो, ठीक है। उसके बाद वन और एक दो दिन में हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। एक दिन में आप ये सारी चीज़ें सीख लोगे। क्लास दो घंटे के क्लास देखने के बाद आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा एंड प्रैक्टिस करने के बाद नेक्स्ट आप क्या करना है, आपको रिकर्जन और बैक ट्रैकिंग सीखना है। These are one of the most important parts of the whole data structures and algorithms, because अगर आपको रिकर्जन आता है, रिकर्जन आने के बाद आपको इसका मतलब डीपी भी आ गया, ट्रीज भी आ गया, ग्राफ भी आ गया। जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना वो इन टॉपिक से पूछे जाते हैं इंटरव्यूज में और टेस्ट में। सो अगर आप रिकर्जन बैक ट्रैकिंग अच्छे से कर लेते हो तो ये सारे टॉपिक्स आपके बहुत आराम से निकल सकते हैं। सो यहाँ पे मैंने प्लेलिस्ट का लिंक ऐड कर दिया, इस पर जाओगे आपको पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पे आप रिकर्जन और बैक ट्रैकिंग सीख सकते हो। एंड इसमें सी प्लस प्लस जावा दोनों का लिंक डला हुआ है, ठीक है। ये basically most of the videos आपको सी प्लस प्लस जावा में दोनों में मिल जाएंगी, कुछ आपको सिर्फ जावा में मिल रही होंगी, but generally D S A is language independent, pseudo code में सिखाया हुआ होता है, तो आप उसको अपने लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सकते हो। कॉन्सेप्ट सीखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। सो आप ये सात दिन के अंदर कर पाओगे रिकर्जन बैक ट्रैकिंग। वीडियो ज़्यादा नहीं होने वाली हैं, दो दो घंटे की दो क्लासेस होने वाली हैं। इसके साथ साथ आपको एक और तीन घंटे की क्लास मिलेगी। सो, इसमें आपको पूरा रिकर्जन बैक ट्रैकिंग बेसिक हो जाएगा। इसके बाद आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे, क्वेश्चंस में मैं नीचे आता हूँ, एक पूरी आपको लिस्ट प्रोवाइड कर दूंगा टॉपिक वाइज जो आपको क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे टू लाइक प्रैक्टिस, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद आपके बेसिक Data Structures आ जाते हैं जो आपको करने ही करने होते हैं, ठीक है। सबसे पहले आपका एरेज आ जाता है, सेकंड आपका लिंक लिस्ट आता है, थर्ड आपका क्यूज आ जाता है, ठीक है। एरेज की प्लेलिस्ट, लिंक लिस्ट की प्लेलिस्ट, स्टैक्स की प्लेलिस्ट डाल दिया। एंड जनरली आपको पैटर्न समझने हैं, ठीक है। जैसे एरेज में ना बहुत अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस होते हैं, आपको प्रीफिक्स वाले क्वेश्चंस होते हैं, टू पॉइंटर वाले क्वेश्चंस होते हैं, राइट। इन सब चीज़ों के टॉपिक्स के पैटर्न्स होते हैं। इन पैटर्न्स को आपको सीखना होता है, इन पैटर्न के क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। तो इसके साथ साथ नीचे जो मैं लिस्ट के बारे में बात कर रहा था अभी आपको दिखाता हूँ, उस लिस्ट में आप जाके चेकआउट कर सकते हैं सारे कि कौन से कौन से पैटर्न्स हैं। उन पैटर्न्स में सब कुछ डिवाइडेड है, तो आप सॉल्व करोगे तो आपका हो जाएगा। ये करने के बाद आप नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सजेशन यही है कि आप कॉन्टेस्ट देना स्टार्ट कर दो। कॉन्टेस्ट देना स्टार्ट कैसे करोगे? leetcode पे जाना है, leetcode पे वीकली कॉन्टेस्ट होते हैं, बाई वीकली कॉन्टेस्ट होते हैं, उनमें पार्टिसिपेट करना स्टार्ट कर देना है। जब आप इतना सीख लोगे ना तो आपके फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन सॉल्व होने स्टार्ट हो जाएंगे, because generally वो arrays, link list, stacks, queues के होते हैं, तो इनमें से आपके वो बेसिक होने स्टार्ट हो जाएंगे। तो करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ये नहीं करोगे, नई नई चीज़ें नहीं सीखोगे तो आप स्टक रह जाओगे, तो आप ट्यूटोरियल हेल में चले जाओगे, और ट्यूटोरियल हेल में जाने के बाद ना फिर निकलना बहुत डिफिकल्ट होता है। आपको लगता है आपने सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, बट एक्चुअली जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने जाओगे, कुछ चीज़ करने जाओगे तो आपसे होगी नहीं, सो डीमोटिवेट हो जाओगे। साथ साथ सीखते रहो, साथ साथ करते रहो, राइट। देन ये हमारे 25 दिन हो गए, ऑलमोस्ट एक महीना कंप्लीट हो गया। उसके बाद हमें क्या करना है? उसके बाद हमें searching, sorting, hash maps, trees, heaps और स्लाइडिंग विंडो सीखना है, ठीक है। यहाँ पे मैंने सर्चिंग, जनरली हम बाइनरी सर्च कर रहे होते हैं, बाइनरी सर्च की वीडियो मैं यहाँ पे अटैच कर दूंगा, ठीक है। इसके साथ साथ आपको सॉर्टिंग की यहाँ पे सारी वीडियोस मिल जाएंगी, सॉर्टिंग आपको सिखा दी गई है, हैश मैप्स, ट्रीज, हीप्स सबकी वीडियो आपको मिल जाएगी। स्लाइडिंग विंडो की अभी वीडियो नहीं है, बट जल्दी से क्लास लेके वो भी यहाँ पे ऐड कर देंगे, so that you can learn sliding window as well. जब तक आप डे फोर्टी तक आओगे ये वाले रिसोर्सेज भी ऐड हो चुके होंगे। So this is the part till forty, forty तक आपको थोड़े कॉम्प्लेक्स डेटा स्ट्रक्चर सीखने को मिल जाएंगे। नेक्स्ट 41 टू 65 यहाँ पे सबसे ज़्यादा दिन हम दे रहे हैं सिर्फ डीपी और ग्राफ सीखने के लिए, क्योंकि साथ ज़्यादातर क्वेश्चन, ज़्यादातर चीज़ें आपको डीपी और ग्राफ से मिल रही होती हैं। सो ग्राफ में मैंने सारे टॉपिक्स ऐड कर दिए हैं जो जो आपको करने होते हैं। इसमें से कुछ टॉपिक्स की क्लासेस आपको मिल जाएंगी। ये आपको B F S, D F S की क्लास एंड टोपोलॉजिकल सॉर्ट की क्लास हमारे पास हमने ऐड कर रखी है, वो आप देख सकते हो, वहाँ से आप ये सारी चीज़ें सीख सकते हो। बाकी ये सब के टॉपिक्स भी हम धीरे धीरे ऐड करते रहेंगे, बट अभी के लिए बस इन दो तीन टॉपिक्स की वीडियोस ही हैं। So you can go there, you can learn from these videos. Next DP, DP की वीडियोस भी ऐड कर रखी हैं। बेसिकली आपको मेमोराइजेशन सीखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप रिकर्जन सीख लेते हो तो रिकर्सिव सॉल्यूशन को मेमोराइज कैसे करते हैं, उसके बाद उसको टैबुलेशन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ऑनलाइन टेस्ट में मेमोराइजेशन में काम खत्म हो जाता है, टैबुलेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बिकॉज आपको बस क्वेश्चन सॉल्व करना है, आपको इतना ज़्यादा किसी को दिखाना नहीं है। बट जब आप इंटरव्यू दे रहे होते हो तो आपको टैबुलेशन भी आना चाहिए, राइट। मेमोराइजेशन क्या होता है, रिकर्सिव को जब आप रिकर्जन के साथ साथ ही सेव कर लो, ठीक है, आप रिकर्सिव वे में मेमो सेव कर रहे होते हो डीपी को, और टैबुलेशन जनरली जब आप उसको आइटरेटिव वे में सॉल्व कर रहे होते हो। सो ये दोनों डिफरेंस होते हैं। यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी, यहाँ से आप अपना डीपी ग्राफ सीख सकते हैं। इन सब के रिसोर्सेज भी ऐड करते हैं। टोटल सिक्सटी आवर्स से ज़्यादा का कंटेंट है ये जो आपको मिल जाएगा पूरी प्लेलिस्ट में। इससे आप सारी चीज़ें वन बाय वन बहुत आराम से सीख सकते हो। नेक्स्ट आपको क्या आता है, 66 से 67, 66 से 75 डेज में आपको ऊप्स करना है। ऊप्स की वीडियो जल्दी आ जाएगी, ऐड कर देंगे जब तक आप यहाँ तक पहुँचोगे। ऊप्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बेसिक एलएलडी भी यहाँ पे आ जाता है आपका, ठीक है, लो लेवल डिज़ाइन ऊप्स, ठीक है। तो वो भी आपसे पूछा जाता है, आपको एनकैप्सुलेशन, एब्स्ट्रैक्शन, आपको वर्चुअल क्लास क्या होती है, फ्रेंड क्लास क्या होती है, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए बिकॉज ये इंटरव्यूज में पूछा जाता है। सो ये हम ऐड कर देंगे।
यहाँ तक आपका पूरा बेसिक Data Structures हो जाएंगे। सो आपको कॉन्टेस्ट पहले मैंने बता दिया था देने स्टार्ट कर देने हैं। नेक्स्ट आपका आ जाता है फाइनली, ये थोड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, tries, bit manipulation and number theory आपसे पूछ लेते हैं कई बार इंटरव्यूज में, इंटरव्यूज में भी नहीं पूछते तो कॉन्टेस्ट में तो आ ही जाता है। इनमें से नंबर थ्योरी की एक आधी क्लास हमने AlgoPrep वाले यूट्यूब चैनल पे लाइव ले रखे है सुबेश ने, उनका लिंक आप चेकआउट कर सकते हैं। जनरली वो वाली सारी क्लासेस सुबेश लाइव ले रहा होता है, तो आपको कुछ नहीं करना है, AlgoPrep को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन आए लाइव जाके पढ़ लो चीज़ें, ठीक है। बिट मैनिपुलेशन की वीडियोस भी हैं पहले से उस पूरी प्लेलिस्ट में, वो आप देख सकते हैं। फाइनली ये सब करने के बाद आपने DSA तो पूरा कर लिया, राइट, आपने DSA तो पूरा कर लिया है। DSA पूरा करने के बाद आपको क्या चाहिए, आपको रेज्यूमे बनाना पड़ेगा। रेज्यूमे बनाने के लिए आपको कुछ प्रोजेक्ट्स चाहिए होंगे, प्रोजेक्ट्स के लिए आपको कुछ प्रोजेक्ट आइडियाज चाहिए होंगे। सो मैंने एक वीडियो बनाई थी, ठीक है, ये वाली वीडियो आप देख सकते हैं, 40 प्रोजेक्ट आइडियाज में मैंने बता दिए हैं। ये इसका लिंक भी मैं साथ साथ यहाँ पे ऐड कर दूंगा, अभी साथ के साथ ही कर देते हैं। तो यहाँ से आप अपने प्रोजेक्ट आइडिया सीख सकते हो। प्रोजेक्ट आइडियाज़ करने के बाद आपको रेज्यूमे बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे रेज्यूमे की इंपॉर्टेंट टिप्स दी गई हैं, रेज्यूमे का टेम्पलेट दिया गया है, वो आप जाके देख सकते हो। यहाँ पे आपको पूरा रेज्यूमे एंड टू एंड कैसे बनाना है, क्या क्या चीज़ें डालनी है, क्या क्या चीज़ें अवॉइड करनी होती है, वो सिखा दिया जाएगा। देन आपको importance of LinkedIn profile and LinkedIn profile कैसे बनानी है उसके बारे में टिप्स दी हुई हैं, वो पूरी वीडियो आपको मिल जाएगी। ये सारे रिसोर्सेज ज़रूर ज़रूर देख लेना, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। एंड फाइनली जब आपको ऑफ कैंपस अप्लाई करना है तो काफ़ी सारी टिप्स होती हैं, ट्रिक्स होते हैं जो जनरली लोगों को पता नहीं होती कि रेफरल कैसे लेना है, टेम्पलेट क्या होता है, वो सारी चीज़ें मैंने इस वाली वीडियो में बताई थी, वो आप डेफिनेटली जाके देख सकते हैं। सो इन चार वीडियोज़ को ज़रूर देखना है जब आपका D S, D S A पूरा हो जाए। पहले भी देख लोगे तो कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं, बट हाँ बाद में ज़रूर देखना है। एंड फाइनली आपका आ जाता है AlgoPrep 151 वाली शीट। यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको पूरी मिल जाएगी arrays, two pointers, recursion, back tracking, bit manipulation, hash maps, heaps, binary search, link list, ठीक है। आप यहाँ पे आपको सारे टॉपिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिल जाएंगे। टोटल आपके 151 क्वेश्चंस है, ये तो आपको करने ही करने हैं, मतलब इसके बिना तो नहीं चलेगा काम, ये तो आपको करने ही पड़ेंगे। इसका भी लिंक मैंने यहाँ पे ऐड किया हुआ है, ये कर लेना। जैसे जैसे आप टॉपिक पढ़ते जाओ इसके साथ साथ ये वाले क्वेश्चन सॉल्व करते जाना। इसमें से काफ़ी सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी यूट्यूब वाली, वो मैं सारे यहाँ पे लिंक्स में ऐड करवा दूंगा, जो जो अवेलेबल है, जो जो नहीं है वो साथ साथ हम ऐड करते रहेंगे। So this is the whole road map. बहुत सारे free resources आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। Also when you are starting this, आप ज़रूर डाउनलोड कर लेना, डेट लिख देना कब आप स्टार्ट कर रहे हो, एंड अपना अकाउंटेबिलिटी पार्टनर आपको AlgoPrep वाले ऐप पे मिल जाएगा। iOS Android दोनों का प्लस वेबसाइट का लिंक नीचे मिल जाएगा, आपको बस जाना है algoprep डॉट इन पे लॉगिन करना, वहाँ पे आपको कम्युनिटी मिल जाएगी। कम्युनिटी में जाके आपको बस डे 1 2 3 में अपडेट करते रहना है। जो मेन इंपॉर्टेंट बात है, जो मेन इंपॉर्टेंट काम है वो ये है कि आपको पढ़ना शुरू करना पड़ेगा। मेहनत का कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है और कोई रास्ता नहीं है, मेहनत आपको करनी पड़ेगी। दिन के 5-6 घंटे लगाओगे तो फिर आगे जाके मस्ती कर पाओगे, और टाइम नहीं लगाओगे बाद में रिग्रेट करोगे, बाद में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, right. If you need a very good work life balance, if you need to have everything you have dreamed of, उसके लिए हार्ड वर्क करना ज़रूरी है। फ़र्क नहीं पड़ता आप जेईई में फेल हो गए थे, फ़र्क नहीं पड़ता आप अच्छे कॉलेज में हो नहीं हो, ऑफ कैंपस में इतना ज़्यादा नहीं फ़र्क पड़ेगा। आपके coding skills, आपके प्रोग्रामिंग स्किल्स, आपके रेज्यूमे, आपका प्रोजेक्ट्स, इन सब पे फोकस होता है। अगर आप ये सारी चीज़ें इंप्रूव कर लेते हो तो सारी चीज़ें हो जाएंगी। इसके साथ साथ do check out AlgoPrep dot in, वहाँ पे हमने न्यू कोर्सेज लॉन्च कर दिए हैं, ठीक है। एंड या अगर कोई भी एक्स्ट्रा ऑफर वगैरह चल रहा होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, देख लेना। एंड शीट ज़रूर फॉलो कर लेना। शीट के लिए कुछ नहीं करना, लिंक मिलेगा, रजिस्टर करना है, आपको शीट का लिंक मिल जाएगा, उस पर जाना है, सारी चीज़ें आपके पास होंगी, बस फिर पढ़ना शुरू करना है। सारे free resources भी ऐड कर दिए हैं, बस मेहनत करना शुरू करो। Thank you so much for watching this video. I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, ऑल्सो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, अकाउंटेबिलिटी पार्टनर बना लेना एंड मेहनत करना शुरू कर दो, सारी चीज़ें अच्छी होंगी। या मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए।